गाइस आज के वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हम सबसे पावरफुल एवेंजर यानी कि थोर की सबसे स्पेशल एडिशन वाली जादुई फुटबॉल्स को ढूंढने वाले हैं। हमारे थोर की जो ये जादुई फुटबॉल है ये काफी ज्यादा पावरफुल है और इन थोर की जादुई फुटबॉल्स के अंदर से हमें क्या क्या अमेजिंग चीजें देखने को मिलेंगी ये तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना, वीडियो को लाइक कर देना, साथ में ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना।
अरे फेंक भैया यार इतनी देर से पूरे शहर में आपने घुमा दिया, लेकिन ये तो बताओ यार हम कहाँ पर जा रहे हैं?
अरे यार शिनचैन, मुझे पता लगा है कि भाई इसी इलाके में ना हमें एक अपनी लकीएस्ट फुटबॉल मिलने वाली है।
अरे फेंक भैया यार लेकिन ये इलाका तो काफी ज्यादा बड़ा है, तो हमें यहाँ पर कहाँ पर मिलेगी?
हाँ यार शिनचैन ये बात भी भाई यहाँ पर है ना गाइस काफी सारी बिल्डिंग है और हमें ये नहीं पता कि भाई हमारी जो वो लकी वाली फुटबॉल है वो कहाँ पर होगी। इस वाली बिल्डिंग के अंदर हो सकती है क्या?
अरे फेंक भैया यार ये तो पुलिस स्टेशन है, इसके अंदर थोड़ी मिलेगी। अगर इसके अंदर भी होगी तो यार हमें अंदर कौन जाने देगा?
हाँ यार शिनचैन ये बात तो है। अरे हाँ मुझे अभी ध्यान आया गाइस, इस इलाके में ना पूरे लॉस सैंटोस का सबसे बड़ा बिजली घर है और वो वाला जो बिजली घर है ना शिनचैन, उसके अंदर जाने की परमिशन है ना किसी को भी नहीं होती है। तो मुझे लग रहा है कि शायद हमारी फुटबॉल इसके अंदर छुपी हो।
हाँ यार वैसे ये भी हो सकता है क्योंकि वहां पर जाना सबको अलाउड नहीं है ना, तो शायद वो वहीं पर छुपी हो।
हाँ यार एंड गाइस यहीं पर था। हाँ ये देखो गाइस, ये हमारे लॉस सैंटोस का ना सबसे बड़ा पावर प्लांट है। चलो अंदर चलकर देखते हैं।
अरे यार अंदर कैसे जाओगे जब अलाउड ही नहीं है तो?
एक सेकंड ट्राई तो कर ले। अरे गाइस ये देखो भाई शिनचैन आजा अंदर, यहाँ का गेट खुला था।
अरे भाई यार आज तो मजे हो गए।
अरे यार शिनचैन ये वाला गेट बंद है और वो देख शिनचैन भाई यहाँ से हमें अपनी फुटबॉल दिख रही है, देख वो रही।
अरे हाँ फ्रैंक भैया यार है तो, लेकिन यार वो तो यार कितने बड़े बड़े ट्रांसफॉर्मर्स के बीच में खड़ी है।
हाँ गाइस यार ये बात तो है, लेकिन गाइस यार हमें है ना दूसरे वाले साइड से जाना होगा। चल शिनचैन मेरे पीछे पीछे आ, दूसरे वाली साइड से चलते हैं, वहां से है ना हम बिजली घर के अंदर पहुंच जाएंगे।
हाँ हाँ यार ठीक है।
चलो यार यहाँ से अंदर चलते हैं। एंड गाइस अभी आप देखना, अभी मैं आपको दिखाता हूँ भाई ये बिजली का पावर प्लांट कितना ज्यादा बड़ा है। ये देखो गाइस यहाँ से है ना हमारे पूरे लॉस सैंटोस की बिजली आती है। देखो भाई अंदर कितने सारे ट्रांसफार्मर लगे हैं। चल भाई शिनचैन मेरे पीछे पीछे आइयो और यहाँ पर है ना भाई थोड़ा ध्यान रखियो, अगर तू यहाँ पर थोड़ा सा भी केयरफुल नहीं हुआ ना तो भाई बिजली का काफी बड़ा झटका लगेगा।
अरे फेंक भैया यार मैं तो आ ही नहीं रहा यार, मुझे तो यहीं से देखकर डर लग रहा है इतने सारे बिजली के खंभों को।
अच्छा ठीक है, तो चलो गाइस यार हम ही नीचे चलते हैं आराम आराम से। ये देखो गाइस ये पूरे लॉस सैंटोस का सबसे बड़ा पावर प्लांट है। मुझे लगता है कि आपने आज से पहले इसको कभी देखा ही नहीं होगा। एंड हमारी फुटबॉल है ना वहां पर अंदर है, चलो अंदर चलते हैं यहाँ से आराम से। चलो एक बार और। एंड गाइस यार ये देखो हमारी ये वाली फुटबॉल कितनी ज्यादा बड़ी है।
अरे फेंक भैया यार ये तो बताओ ये वाली फुटबॉल किसकी होगी?
यार शिनचैन इसके ऊपर कोई स्टैचू भी नहीं बना हुआ है जिससे मुझे पता लगे कि ये किसकी होगी। लेकिन गाइज ये यहाँ पर बिजली घर में है ना, तो यार मुझे ऐसा लग रहा है कि हमें इसको open करने के बाद है ना कोई तगड़ी सी बिजली की पावर मिलने वाली है।
हाँ फ्रैंक भैया यार फिर तो जल्दी से इसको open कर दो।
हाँ हाँ यार अभी कर रहा हूँ। तो चलो गाइज देखते हैं इसके अंदर से हमें क्या मिलेगा। तो थ्री टू वन फायर।
ये देख भाई शिनचैन, हमें उस वाले FOOTBALL से यार थोर मिला है।
अरे फ्रैंक भैया यार ये तो रैग्नारोक वाला थोर है, ये तो यार काफी ज्यादा पावरफुल है।
हाँ गाइस यार ये वाला थोर काफी ज्यादा पावरफुल है, इसकी बॉडी तो देखो भाई कैसी खतरनाक लग रही है।
अरे हाँ फ्रैंक भैया यार अब मैं समझ गया, थोर है ना बिजली का देवता है, इसलिए इसकी FOOTBALL है ना यहाँ पर बिजली घर में थी।
हाँ यार शिनचैन तूने ठीक कहा, ये तो मैंने पहले सोचा ही नहीं था। चलो गाइस अभी है ना अपनी पावर्स को टेस्ट करते हैं। ये देखना गाइस अभी, ये देखो भाई थोर की उड़ने की स्पीड कितनी ज्यादा खतरनाक है। एंड जो इसका म्योनिर है ना ये भी अभी इसके पास है, तो हम म्योनिर के साथ है ना काफी मस्त मस्त चीजें कर सकते हैं। अभी देखना गाइस हम गाड़ी का क्या हाल करते हैं। ये देखो भाई थोर की जो बिजली की पावर है ना वो कितनी ज्यादा खतरनाक है, कितने बड़े ट्रक का क्या हाल कर दिया है। एंड अभी आप गाइस म्योनिर की पावर देखो भाई, म्योनिर भी थोर का कितना ज्यादा खतरनाक है, तीन ही फटकों में इसकी पूरी गाड़ी को कैसे ब्लास्ट कर दिया है। चलो गाइस एक काम करते हैं, हम है ना हल्क को चैलेंज कर कर आते हैं। हल्क से फाइट करने में भी मजा आएगा और पता भी लग जाएगा कि भाई कौन ज्यादा पावरफुल है, हमारा ग्रीन हल्क या फिर हमारा ये खतरनाक वाला Thor. So alright guys Hulk आ चुका है और आते ही हल्क ने हमला स्टार्ट कर ही दिया है। एंड गाइस देखो हल्क काफी ज्यादा गुस्से में है, लेकिन हम भी कम नहीं है। अभी देखना हल्क का हम क्या हाल करने वाले हैं। ये देखो भाई तीन ही फटके में, अरे यार हल्क तो फिर से खड़ा हो गया। अभी देखते हैं गाइस, ये देखो, अरे यार हल्क ने फिर से फटका मारा। ये देखो गाइस, गाइस ये देखो हमने हल्क को अपने टोर्नेडो में फंसा दिया है। अभी हल्क है ना नीचे गिरेगा। अरे यार हल्क को तो कुछ हुआ ही नहीं, हल्क तो और भी ज्यादा चार्ज हो चुका है। अरे शिट गाइस ये देखो भाई हल्क ने कितना बड़ा पत्थर उठा के फेंक कर मारा है। अभी हल्क गाइस मुझे लगता है काफी ज्यादा गुस्से में आ चुका है। एंड हल्क का है ना अपने गुस्से पर कंट्रोल बिल्कुल भी नहीं है। ये देखो भाई कितनी बड़ी बड़ी पत्थर उठा के मार रहे हैं, लेकिन हम भी है ना हल्क को अपने टोर्नेडो में फंसा देंगे, जिससे है ना हमको थोड़ा रेस्ट करने का मौका मिल जाएगा और हल्क है ना थोड़ी देर के लिए बेहोश हो जाएगा। अरे नहीं यार हल्क बेहोश ही नहीं हो रहा है। गाइस हल्क मुझे लगता है अभी काफी ज्यादा पावरफुल हो चुका है। अभी मेरे पास स्टॉर्म ब्रेकर है। अरे यार हल्क की वजह से यार मेरा स्टॉर्म ब्रेकर भी गिर गया। रुक एक बार हल्क खड़ा तो होने दे। अरे शिट गाइस, लेकिन एक सेकंड, हम अपने मुक्कों से भी है ना हल्क को काफी ज्यादा डैमेज दे सकते हैं। चल भाई हल्क ये अब खड़ा होकर दिखा। ये देखो गाइस हमारा थोर भी अभी काफी ज्यादा एग्रेसिव हो चुका है। अभी हल्क की खैर नहीं है, तेरे तो ये ले। अभी एक बार फिर से हम अपने स्टॉर्म ब्रेकर को मंगाते हैं। अरे यार बस एक बार खड़ा हो जाऊं गाइस, मेरे स्टॉर्म ब्रेकर का आप है ना हमला देखना। ये ले भाई हल्क, अभी तेरे को पता लगेगा कि थोर कितना ज्यादा पावरफुल है। अभी देख हल्क तू, तेरा हाल अभी मैं क्या करता हूं। ये देखो गाइस, अरे एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, हल्क I think बेहोश हो चुका है। ये देखो गाइस भाई हल्क हमारा बेहोश हो चुका है। उसको लग रहा था कि वो थोर को हरा देगा। अभी जब मैंने अपना स्टॉर्म ब्रेकर स्पॉन किया ना गाइस, तो उसके सामने हमारा हल्क बिल्कुल भी नहीं टिक पाया। और हल्क देखो भाई कैसे पूरा का पूरा खूनम खून हो चुका है। तो गाइस यार अभी आपको पता लग ही गया होगा कि हमारा जो ये थोर है वो कितना ज्यादा पावरफुल है। यहाँ तो नहीं है, नहीं गाइस यार इस वाले एरिया को हमने देख लिया है, यहाँ पर हमें कोई FOOTBALL नहीं मिली है।
अरे फ्रैंक भैया यार थोड़ी कॉमन सेंस यूज करो ना, ये बीच का यार कार्निवल वाला एरिया है, यहाँ पर कितने सारे लोग आते जाते होंगे, तो यार वो वाली FOOTBALL यहाँ पर थोड़ी छुपी होगी।
हाँ यार शिनचैन तेरी बात भी ठीक है, लेकिन मुझे किसी ने बताया था कि जो हमारी एक FOOTBALL है ना वो इसी इलाके में है, तो इसलिए मैं यहाँ पर ढूंढ रहा था।
अरे यार वो बात तो आपकी ठीक है, लेकिन यार कार्निवल वाले एरिया में ना मुझे मुश्किल लग रहा है कि यहाँ पर हमें मिलेगा, शायद आपको है ना किसी ने बेवकूफ बना दिया है।
नहीं यार शिनचैन वो मेरा पक्का दोस्त है जिसने मुझे बताया। लेकिन एक सेकंड, हम कार्निवल के ऊपर वाले एरिया में ढूंढ रहे हैं, क्या पता हमारी FOOTBALL नीचे हो।
हाँ फ्रैंक भैया यार ये जरूर हो सकता है।
तो चलो गाइस यार जल्दी से नीचे चलते हैं और नीचे चलकर ही ढूंढते हैं।
अरे यार ऐसे नीचे नहीं जाना था, सीढ़ियों से आना था।
हाँ यार मैं एक्साइटमेंट के चक्कर में भूल ही गया। एक सेकंड गाइस, ये वाली जगह ना काफी ज्यादा सुनसान है, यहाँ पर काफी कम लोग आते जाते हैं, तो हो सकता है हमारी FOOTBALL यहाँ पर छुपी हो।
यहाँ पर एक सेकंड फ्रैंक भैया अपने राइट साइड में देखो।
राइट साइड में क्या है? यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है।
अरे फ्रैंक भैया यार मुझे वहां पर ना कुछ चीज सी दिखी थी।
एक सेकंड देख लेते हैं फिर। गाइस यार यहाँ पर तो कुछ नहीं। एक सेकंड, यहाँ पर कुछ है, ये देख भाई शिनचैन।
हाँ हाँ मैं भूल रहा था ना।
गाइस ये देखो यहाँ की जो लकड़ियां है ना ये काफी ज्यादा चमक रही है। थोड़ा सा ना पास चल के देखते हैं कि भाई आखिर यहाँ पर है क्या। अरे गाइस ये देखो शिनचैन भाई, ये देख हमारी एक FOOTBALL ये रही।
हाँ यार देखा, मैंने बोला था ना वो नीचे होगी।
गाइस यार ये देखो भाई ये तो पानी के अंदर है। चलो एक काम करते हैं, इसको धक्का मारते हुए ना बाहर लेकर चलते हैं, तभी हम इसको open कर पाएंगे। तो चलो भाई। तो गाइस यार ये देखो हमने इस FOOTBALL को पानी से बाहर निकाल लिया है। एंड गाइस यार इस वाली FOOTBALL के अंदर से ना लगातार ये आग निकले जा रही है। चल भाई शिनचैन इसको भी है ना जल्दी से open कर देते हैं। मुझे लग रहा है कि किसी ने ना हमें इस FOOTBALL को निकालते हुए देख लिया है, तो हमें इसे जल्दी से open करना होगा। तो चलो guys three two one fire. अरे ये क्या है शिनचैन, ये देख भाई।
अरे फ्रैंक भैया यार आपको तो थोर की स्पेशल एडिशन वाली कार मिली है।
लेकिन यार शिनचैन ये कार यार इतनी ज्यादा अच्छी तो नहीं दिख रही यार भाई।
अरे फ्रैंक भैया यार आप पागल हो गई हो क्या? ये पता है थोर की स्पेशल एडिशन वाली कार है, ये है ना हर किसी को नहीं मिलती।
अच्छा ऐसी बात है क्या?
और नहीं तो क्या।
तो चल फिर जल्दी से इसके अंदर बैठ।
हाँ हाँ बैठ रहा हूँ। अरे गाइस यार मुझे नहीं पता था कि हमें यार थोर की स्पेशल वाली कार भी मिल जाएगी।
चलो गाइस यार पहले तो इसे ना बाहर निकालते हैं, बाहर निकाल कर देखते हैं। अरे वाह यार इसका कलर काफी ज्यादा अच्छा है शिनचैन।
हाँ फ्रैंक भैया यार आपको पता है ये वाली कार है ना डायमंड से बनी हुई है, देखो तो यार ये बाहर से कैसे चमक रही है।
हाँ गाइस यार ये बात तो भाई ये कार है ना काफी ज्यादा अच्छी चमक रही है।
और पता है ये वाली कार है ना ओडिन ने थोर को उसके बर्थडे पर गिफ्ट की थी।
अच्छा तब ये स्पेशल कार है।
हाँ फ्रैंक भैया और देखो इसमें जो ये वाला बटन है ना, अगर आप इसको प्रेस करोगे ना तो हम इस गाड़ी को है ना पानी के ऊपर भी चला सकते हैं।
पानी के ऊपर?
हाँ और नहीं तो क्या।
तो चल भाई ट्राई करते हैं। गाइस यार ये देखो भाई हम इस वाली कार को पानी के ऊपर चला पा रहे हैं और वो भी लॉस सैंटोस के समुद्र के ऊपर।
इतनी स्मूथ तो यार पानी के अंदर बोट भी नहीं चलती है जितनी ये थोर की स्पेशल कार चल रही है।
हाँ गाइस यार ये बात तो बोलनी पड़ेगी, ये जो थोर की कार है ना गाइस काफी ज्यादा अच्छी है। बेशक से गाइस यार ये दिखने में ना थोड़ी सी ओल्ड मॉडल कार लग रही है, लेकिन इसके जो फीचर्स है ना वो काफी ज्यादा कमाल के हैं भाई। देखो तो भाई यार हम पानी में कितना स्मूथली और कितना फास्ट चला पा रहे हैं।
अरे भैया यार आप इतनी दूर आ गए हो कि हमें कुछ दिख भी नहीं रहा है।
शिनचैन भाई चल वापस से चलते हैं, मुझे लग रहा है कि समुद्र में ना तूफान आने वाला है, इसलिए तो देख भाई यहाँ का मौसम कितना ज्यादा खराब हो गया है।
हाँ यार भैया जल्दी से चलो।
हाँ यार चला तो रहा हूँ फास्ट।